बीते कल वीकिंट के वार के दौरान विश्वाल आदित्या सिंग का बिग बॉस सीजन 13 से सफर खत्म हो गया फिनाले के इतना करीब आकर विश्वाल आदित्या सिंग बिग बॉस के घर से बेखर हो गया जैसा कि आप सब जानते हैं बिग बॉस जैसे कॉंट्रोवर्शियल रियालिटी शो में विश्वाल की नीची जिन्दगी भी काफी ज्यादा विवादों में घीरी रही मधुरिमा तुली के साथ उनका जो भी रिष्टा था इस प्लाइटपॉर्म पर उसने दम तोड़ दिया अब विश्वाल के एविक्षन पर मधुरिमा तुली की ममी का बड़ा बयान सामने आ गया है विश्वाल के शो से बाहर हो जाने के बाद मधुरिमा की मा ने कहा है कि उन्हें विश्वाल के लिए बुरा लग रहा है वो विश्वाल से कभी नफरत नहीं कर सकते मधुरीमा की ममी ने आगे कहा मेरी बेटी ही नहीं बलकि विशाल भी गेम में बहुत आगे जाते अगर वो दोणों अपने गुप्से पर काबू रखते सच कहूं तो विशाल को मेरी बेची के साथ ही शो से अलिमिनेट हो जाना चाहिए था दोनों की बराबरी की गलती थी सवाल ये है कि विशाल को बिग बॉस के घर में मधुरिमा से दो हफ्ते ज्यादा रहने का मौका है क्यों मिला आगे मधुरिमा की मा कहती है हाला कि मैं आशा करती हूँ विशाल के साथ सबच्छा हो मुझे नहीं लगता मधुरिमा के साथ चीजे नॉर्मल करने का अब उनके पास कोई मौका है नच बली ये 9 और बिक पॉस सीजन 13 में जितना भी हुआ उसके बाद मुझे लगता है कि इनका रिष्टा बन भी जाता तो उसका कोई फ्यूचर नहीं था हला कि मधुरिमा की मा ने ये भी कहा कि विशाल की ये एविक्षन से उन्हें बुरा लग रहा है विशाल ने उनकी बेटी के साथ चाहे जो भी किया हो लेकिन वो कभी भी विशाल आदित्य सिंग से नफरत नहीं कर सकती नेक्स्ट नाइन न्यूस से मेघा की रिपोट